C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है।
कक्षा एक के छात्रों के लिए कार्यक्रम। कहानी Khargosh Aur Sher की। इसके लेखक और प्रस्तुतकर्ता हैं प्रभु दयाल खट्टर। दोस्तों, बहुत पुरानी बात है। किसी जंगल में एक सिंह रहता था। वो सिंह बड़ा भयानक था। जंगल में और जानवर भी रहते थे। सब जानवर सिंह से बहुत डरते थे। सिंह रोज बहुत से जानवरों को मारकर खा जाता। एक बार जंगल के सब जानवरों ने मिलकर एक सभा की ताकि सिंह से बचने का तरीका खोज सकें। बहुत सोच विचार के बाद सभा में एक फैसला किया गया। सब जानवरों ने सोचा सिंह को इस फैसले की सूचना दी जाए। जानवरों ने इस काम के लिए गीदड़ को सिंह के पास भेजा। <laughs> महाराज की जय हो।
<laughs> आओ गीदड़ आओ, कहो आज तुम कैसे आए?
महाराज, हम सब जानवरों ने <laughs> एक फैसला किया है।
क्या फैसला किया है?
महाराज, आपको एक एक शिकार के लिए <laughs> भटकना पड़ता है।
हाँ, वो तो है।
स्वामी, <laughs> हम आपकी प्रजा हैं। हमने फैसला किया है कि एक जानवर रोज आपके पास आए, आप उस जानवर को खाकर <laughs> अपनी भूख मिटा लें। मगर महाराज, <laughs> फिर दिन भर किसी को न खाएं।
<laughs> मुझे ये फैसला मंजूर है, लेकिन याद रखो, यदि किसी दिन कोई जानवर नहीं आया तो मैं सब जानवरों को मारकर खा जाऊंगा।
<laughs> ठीक है महाराज, ठीक है, बिल्कुल ठीक है महाराज।
दोस्तों, सिंह के साथ ये फैसला हो जाने से जंगल में सब जानवर निडर होकर घूमने फिरने लगे और हाँ, गाने लगे। क्या गाने लगे? हम्म, ये तुम दीदी की आवाज में सुनो।
हम सबका ये प्यारा जंगल, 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 हम सबका ये प्यारा जंगल। खेले मिलकर हम सारे, खेले मिलकर हम सारे, जगमग जैसे हो तारे, जगमग जैसे हो तारे, नदिया इसमें बहती कल कल, नदिया इसमें बहती कल कल, हम सबका ये प्यारा जंगल, हम सबका ये प्यारा जंगल, हम सबका ये प्यारा जंगल, हम सबका ये प्यारा जंगल।
अब दोस्तों, रोज एक जानवर सिंह के पास जाता, सिंह उस जानवर को खा जाता। फिर सारा दिन सिंह दूसरे पशु को नहीं खाता। इसी तरह से दिन गुजर रहे थे। उसी जंगल में एक समझदार खरहा रहता था। खरहा यानी खरगोश। वो सारा दिन जंगल में नाचता कूदता रहता था। उसकी मां ने उसका नाम रखा था हम्म राजा। वो जंगल में गाना गाता था। क्या गाना गाता था जानते हो? अरे ये भी तुम दीदी की आवाज में सुनो।
मेरा नाम है राजा, मेरा नाम है राजा, मेरा नाम है राजा, मेरा नाम है राजा। लहरें सारी मेरी प्यारी, मेरी प्यारी मेरी दुलारी, लहरें सारी मेरी प्यारी, मेरी प्यारी मेरी दुलारी, मुझे बुलाती आजा आजा। मेरा नाम है राजा, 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 मेरा नाम है राजा।
नन्हा खरहा सचमुच एक राजा ही था, अपनी दुनिया का राजा। खरहा हरदम मस्त रहता, लेकिन दोस्तों बहुत जल्दी उसकी मस्ती खत्म हो गई। एक दिन सिंह के पास जाने के लिए उसकी बारी आई। वो भी सिंह के पास जाने के लिए तैयार हो गया। वो मरना नहीं चाहता था, मगर वो कर भी क्या सकता था। खरहा यही सोचता जा रहा था कि वो किस तरह से सिंह से बचे। वो तेजी से जंगल से गुजरता हुआ जा रहा था। हवा बहुत तेज बह रही थी। कुछ दूर जाने पर खरहे को एक जगह एक कुआँ दिखाई दिया। खरहा कुएं में झांक कर बोला,
कुएं कुएं तू मेरी मदद कर, कुएं कुएं तू मेरी मदद कर। अरे इसमें तो मेरी ही आवाज गूंजती है। अरे इसमें तो मेरी ही आवाज गूंजती है। अरे मजा आ गया, अब काम बन सकता है। अब मैं शेर के पंजे से बच सकता हूँ।
दोस्तों, कुएं में अपनी गूंजती हुई आवाज को सुनकर खरहे के दिमाग में एक बात आई। खरहे ने शेर से बचने का रास्ता ढूंढ लिया। वो मस्ती से उछलता हुआ सिंह की गुफा की तरफ बढ़ने लगा। उधर सिंह ने देखा कि अभी तक कोई जानवर नहीं आया, तो वो गुस्से में भर गया। वो सोचने लगा कि वो सब जानवरों को मार डालेगा। अभी सिंह ये सोच ही रहा था कि नन्हा खरहा आ पहुंचा। सिंह का गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच गया।
वाह, अरे ओ खरहे के बच्चे, तू अब आ रहा है, ये कहाँ था अब तक?
महाराज माफ कीजिए, इसमें मेरा कोई कसूर नहीं है।
हम्म, तो फिर किसका कसूर है? बोल, जल्दी बोल।
महाराज, आप तक आने के लिए मैं ठीक वक्त पर घर से निकला था, मगर मगर रास्ते में एक दूसरा सिंह मिल गया, इस जंगल का राजा।
मगर क्या? दूसरा सिंह जंगल का राजा? क्या बकता है? इस जंगल का राजा तो मैं हूँ, मैं, समझे?
यही बात मैंने उस दूसरे सिंह से कही थी, मगर वो माना ही नहीं।
माना नहीं तो आज उसकी मौत आई। दिखा, कहाँ है वो बदमाश?
जैसे ही सिंह ने कहा कि मुझे दूसरे सिंह के पास ले चलो, अरे खरहा खुश हो गया। वो अपनी चालाकी से अपनी जान बचाना चाहता था और अब वो वक्त आ गया था जब उसे अपनी बुद्धि से सिंह को हराना था। वो धीरे धीरे सिंह को उस कुएं की ओर ले चला। हम्म, वही कुआं जहां से वो पहले होकर गुजरा था। खरगोश चलते चलते सिंह से जानते हो क्या कह रहा था? हम्म, लो यही बात सुनो दीदी की आवाज में।
आओ आओ शेर जी, देखो देखो शेर जी, आओ आओ शेर जी, देखो देखो शेर जी। जंगल का एक दूजा राजा, मांगे जो है भोजन ताजा। जंगल का एक दूजा राजा, मांगे जो है भोजन ताजा। आओ आओ शेर जी, देखो देखो शेर जी, आओ।
आओ शेर जी।
कुछ ही देर में खरहा सिंह को उस कुएं के पास ले गया और बोला,
महाराज, इस कुएं के अंदर छुपा बैठा है वो दूसरा सिंह, आप झांक कर देखिए।
अच्छा, <laughs> मुझसे डर गया है, मैं देखता हूँ। अरे हाँ, इसमें नीचे दूसरा शेर है। मैं इससे पूछता हूँ, कौन है तू? कौन है तू? मैं जंगल का राजा हूँ, मैं जंगल का राजा हूँ। क्या तू जंगल का राजा है? अभी
पानी में अपनी परछाई को सिंह ने दूसरा सिंह समझा और अपनी आवाज की गूंज को दूसरे सिंह की आवाज, और बस सिंह कुएं में कूद गया और मर गया। खरहा खुशी से झूम उठा। फौरन ये बात सारे जंगल में फैल गई। जंगल के सब जानवर खुशी से नाचने लगे। खरहे ने बुद्धिमानी से सिंह को मार दिया था।
प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.